और भैया कॉन्ग्रेचुलेशंस फाइनली आप जीत चुके हो बेस्ट हिंदी कास्टर का अवार्ड एंड इसके लिए आपको बहुत ही ज़्यादा congratulation।
First of all thank you guys जितने भी लोगों ने मुझे जाकर के वोट करा, सपोर्ट करा, जिन्होंने वोट नहीं किया, जिन्होंने सपोर्ट नहीं करा, उन सभी को भी थैंक यू. मैं जानता हूँ 50 से 70 इन्फ्लुएंसर्स ने अपने अपने सोशल मीडियाज पे, अपने अपने चैनल्स पे जा कर के भी बताया कि मुझे वोट करने के लिए, उन सभी को तहे दिल से थैंक यू. फाइनली यार ये पता चला कि ये कम्युनिटी कैसी है और इसके अंदर लोग कितना ज़्यादा सपोर्टिव है, बहुत अच्छे लोग पता चले। एंड जिनको मैं नहीं जानता था, जिन इन्फ्लुएंसर से मेरी कभी ज़िंदगी में बात नहीं हुई, उन्होंने तक स्टोरी डाली थी अपनी साइड से, जो कि मेरे लिए एक अलग ही चीज़ थी, बहुत इमोशनल मोमेंट था। बट ये सारी की सारी चीज़ें हुई और फाइनली आप सभी की जो मेहनत थी, आपका प्यार था, उसके बाद भाई को बेस्ट कास्टर का अवार्ड मिल चुका है। अब इससे कई सारे लोग खुश हैं, कई सारे लोग खुश नहीं हैं, बट ये अवार्ड मेरे लिए बहुत ज़्यादा वैल्यू रखता है। इसलिए नहीं कि ये अवार्ड है, ये बहुत बड़ी बात है, बल्कि इसलिए कि इस कम्युनिटी को, इस इकोसिस्टम को नरिश करने के लिए पूरे साल में अपना ट्राई करता रहा। मैंने बहुत सारी चीज़ें रिस्क करी, अपनी कास्टिंग को तक मैंने रिस्क में लगा दिया था। तुमने नोटिस करा कि इस साल में काफ़ी सारे बड़े बड़े इवेंट्स के फाइनल्स में या फिर काफ़ी सारे डेज में मैं कास्टिंग बनी था। अब समझे, मैंने बहुत कुछ रिस्क करा था इस कम्युनिटी के लिए और मुझे पता नहीं था कि भाई यहाँ पर उसका कभी पेबैक होगा या नहीं होगा और कभी कुछ होगा नहीं होगा। काफ़ी सारी जगह ऐसी थी जहाँ पे कोई नहीं बोल रहा था, वहाँ पे हमने आकर के आवाज़ उठाई, बोला, जो कि भाई ज़रूरी था वहाँ बोलना। ई स्पोर्ट्स को जहाँ ज़रूरत पड़ी, चाहे वो कितना ही बड़ा नंबर वाला बंदा हो, उसको तक मतलब हमने अप्रोच करा। बहुत सारे लोगों से मेरे रिलेशन ख़राब हुए इस वजह से पूरे साल। मेरे को पता है मैंने कैसे कैसे करके क्या क्या चीज़ें करी पूरे साल। चैनल अच्छा खासा ढाई तीन लाख व्यूज़ आ रहे थे। ई स्पोर्ट्स वीडियोस की तुमने डिमांड करी, मैंने कहा नहीं, कम परसेंटेज लोग हैं बट इनको भी खुश करना चाहिए, ये ई स्पोर्ट्स वीडियोस देखना चाहते हैं, मैं तुम्हारे लिए ई स्पोर्ट्स वीडियोस लेकर आया, उसकी वजह से तुम चैनल का हाल देख ही सकते हो अभी। और कंटेंट तुमने बोला भैया ई स्पोर्ट्स पे ट्राई करो, अलग अलग ऐसा ऐसा कंटेंट डालो, चलो ठीक है वो सब चीज़ें नहीं बोलूँगा, बट हाँ बहुत सारी चीज़ें रिस्क पर लगाई। अब आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे भाई ये बात अब क्यों बता रहा है भाई, ये बातें अब थोड़ी नहीं बताई जाती, ये सारी बातें मैंने अब के लिए ही बचा के रखी थी, क्योंकि देखो भाई कुर्सी पे बैठ करके अच्छे कपड़े पहन करके हर बार अच्छी बात करना, सबकी तारीफ करना, भाई वो चीज़ें अलग चीज़ है, but at the end ground level पे आकर के भी काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये कम्युनिटी अभी ग्रो कर रही है, इसको गाइडेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। होपफुली आप लोग समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। और मुझे लगा कि लास्ट में ये एक छोटा सा चीज़ तो मिलनी चाहिए, इसका तो मैं हकदार हूँ। और बस यही था कि अगर मैं ये सारी चीज़ें साल भर कर रहा हूँ, साल के एंड में एक बार esports AWARD आएगा और तुम उसमें मुझे पे करोगे बस, और कुछ नहीं। तुम लोगों ने अपना पूरा सपोर्ट किया। अब इस साल मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं और अच्छा कंटेंट डालूं। और हाँ यार, अब ना तुम लोग ये ना मुझे समझ नहीं आता, तुम लोग पता नहीं किस किस बात को किस किस चीज़ से जोड़ते हो। लास्ट वीडियो में मैंने किसी पर्टिकुलर टीम को टारगेट करते हुए नहीं बोला था कि ये टीम गलत है वो टीम गलत है। तुमको मैं पूरी लाइन दोबारा सुनाता हूँ, तुमको पूरी बात दोबारा समझाता हूँ। मैंने ऑडियंस की बात करी थी, मैंने टीम की बात नहीं करी थी, मैंने कहीं पे भी टीम को टारगेट नहीं करा था। मैंने बोला था ऑडियंस, ऑडियंस जो है वो बिना सोचे समझे वोट करती है, उनको एक बार उसके पीछे रीजन होना चाहिए। मैं तुम्हें दिखाता हूँ, तुम बोल रहे हो ना कि मेरी ऑडियंस जाके मुझे वोट कर रही है, एक मिलियन वाली ऑडियंस वोट कर रही है, तो मैं कमेंट पढ़ाता हूँ। ये कमेंट तुम्हें स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसके अंदर उन्होंने क्या कहा है, भाई मुझे मेरे को पसंद करते हैं बट मामा जी को वोट करा क्योंकि मामा जी बेस्ट है उनके लिए। इसी तरीके से हर एक बंदे के लिए कोई ना कोई बेस्ट होता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि सामने वाला खराब हो। तो मैं आपको ये कहूँगा जिसको चाहो उसको वोट करो, बट मेरा काम था मैं अपने लिए वोट मांगूं तो मैंने अपने लिए वोट मांगा। और थैंक यू गाइस, और इतने सारे जो इन्फ्लुएंसर जिन्होंने आके सपोर्ट करा उनका भी बहुत बहुत ज़्यादा थैंक यू, एंड जितने भी लोगों ने वोट करा उनका भी थैंक यू. आई होप समझ गए होंगे आप लोग बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। इसके बाद जिसके भी क्वेश्चन हैं वो पूछ सकता है, बट मैं कल की वीडियो का छोटा पार्ट दोबारा डाल देता हूँ ताकि तुमको अच्छे से समझ में आ जाए मैंने कल क्या कहा था। इस बात को सीरियस मत लेना, ये सब कुछ मजाक में बोला जा रहा है। एट द एंड अगर हम बात करेंगे जो नॉमिनेशन वाली लिस्ट थी उसके अंदर उन्हीं प्लेयर्स को डाला गया, उन्हीं कैप्टन्स को डाला गया, उन्हीं लोगों को डाला गया, उन्हीं और को डाला गया जिन्होंने परफॉर्मेंस दी पूरे ईयर के अंदर। ये सारा कुछ परफॉर्मेंस बेस्ड डाला गया। अब उसके अंदर उस पर्टिकुलर टीम का नाम ना आए तो वो एक अलग चीज होती, फिर तो वो गलत हो जाता क्योंकि उस टीम ने परफॉर्मेंस दी है उस साल। तो वही चीज है कि एट द एंड अगर हम बात करेंगे तो भाई यहाँ पे उसका नेम होना जरूरी था। और भाई उसके बाद तो फिर पिकाचू ऑडियंस की गलती है, जो यहाँ पे नौ साल के बच्चे उनकी गलती है, जो यहाँ पे बिना सोचे समझे वोट कर रहे थे उनकी गलती है, उनको अपनी साइड से एक बार देखना चाहिए था।
अच्छा हमको सिखा रिया है।